ई सटुदेंट्स इस वीडियो में हमें स्टार्ट करेंगे ज़नी तीरी में है विए राविटल थेओर स्थ रूल है एक पूमिक आरिटल कम्माइंड विट इच अधर फां मालिट्यूलर आर्बिटल यह फर्स रूल है एक मुझे जो एक आपश में नहुंगे और मालिक्यूलर आर्बिटल को फांग रहाते हैं किसे अच्छरूल हएं वी सिफनड़ आपिंगе टेइचे अधर एड़ इपटेख्यापि ऑ गांपने स्टेख्ट वीस की तो फॉल्सृ कि यह उपता है कि इस फॉर्फ इनर्जी लेवल आर्पितर लोगा इनर्जी लेवल का मालेकूलर आरिटर जिसको हम के से करेंगे एनवी एनवी का मतलब है बॉंडिंग माले क्यूलर आरबिटल वंडे माले कूलर आरबिटल यह वह आरबिटल जो एक पर केकोमे का पर विटल के पर एकूला में लोगर एनरजी लेडल का होगा में जो एकटमिक आरिटाल डिजिनों ने इसको मिल करके बनाया उंके टमपैरिजन में लोवर एनर्जी लेवल में डिजाइन होगा दूसरे टाइप का मालेकुलर आर्बिटल होगा है आर्बिटल आप हायर एनर्जी लेवर है कि सेकंड आर्बिटल होगा जिसको हम एने से रिप्रिजेंट करेंगे और नाम क्या होगा इसका एंटी बॉंडिंग इसको मिलकर के बनाया उन अटो मालेकुलर आर्बिटल दो टाइप में होगे इलेक्तान की जो फिलिंग होती है वो अबाव रंसिफल अब यहां पर हम एक्जामपल समझते हैं इक्जामपल में आप हाइड्रोजन मालेकुल को जब डिजाइन करेंगे तो हाइड्रोजन मालेकुल का फार्मेशन करेंगा हाइड्रोजन एक्टाम इसका डाइग्राम क्या होगा वन एस वन एस आर्बिटल इस पेरिकल इन से व्मों में शिंगल इलेक्टान अब जब हम तो मालेकुलर आर्बिटल डाइग्राम को डिजाइन करेंगे तो यहां भी रूल है कि इस तरह कि यह यह जो एरिया है मालेकुलर आर्बिटल का इसके आउटसाइट यह एक्टोमिक आर्बिटल का एरिया जैसे यह सिंगल ही लगता है यह सिंगल ही लगता है यह वान एस वान और यह दोनों आपस में तम्माइन होंगे और पि हुआ और एक यह मैं तो यह दोनों क्या है एटोमइक आर्बिटन और यह क्या है मालेकुलर आर्बिटर थोड़ा साइसको इसतरी ओपन करेंगे कि कि यह बना पर अब इसका नाम कि यह और भीटर कुंसा है कि एलक्तान की जब फिलिंग होगी ठीज दिख रखान पर अंटेपल नाम इसका होगा फिल्मां बनेक्न इसतुर है है उपसे इसतुर वे मालीकुल का मालीकुलर अर्बीटल डाइग्राम क्या होगा सिद्मां वाने इस्टू यह तो इसका नेचर के आवगा अगर लगतान पेर अगर लास्ट में अगर लेक्टान पेर लास्ट में तो नेचर डाइब नेचर का मीनिंग जाव मिस सब्स्टेंच को हाइड्रोजन माली क्यों में रखेंगे एस लाइडली एसे नेचर को हम भोते हैं यह सब्स्टेंच का नेचर आगा होगा यहां पर है दोडाइग्राम हमने डिजाइन किया है वह इस तरह होगा सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब तो इसकी कहानी बदल कि यहां पाद एच तू मालेक्यूल का नेच्टर डाइं मेगनेटिक आया आप इसका मौन और का फैक वाइड़ कंदीन मालेकुलर आरबिटर्टल माइनस एंटी पाउंडिक एक्जाम में जो आप से कुछा जाता है वह नेचर एंड पॉन्ड आडर तो नेचर हैड्रोजन मालीक्यूल का कैसा है डाइमेगनेटिक योगी लगतान डबद है पेर और पॉन्ड आडर क्या है वाद अब बोन्ड आडर से मालीक्यूल की स्टेबिलिटी का कनेक्षान है हाई डाइमें मिन इसका इंप्रेशन होगा अग्जेश्ट होगा मालीक्यूूल का इंप्रेशन नहीं होगा तो मालीक्यूल की जो इसके बेंड किसके पर हैं बॉन्ड आडर को जीरो से ग्रेटर होना जीए अगर जीरो से कम है या माइनस में है तो बॉन्ड आडर मालीक्यूल का एडिस्स इंबॉसिब है हाइड्रोजन के मालीक्यूल को हम एक इलक्तान रिलीज करें तो यह किसमें कंवर्ट होगा एक टू प्लस अब एक टू प्लस में यह कंवर्ट हुआ तो इलक्तान की पोजिशन क्या होगी एक लेक्टान यहां से माइनस होगा और इसका बॉन्ड आडर जैब पता करोगे तो क्या बनेगा वन माइनस जीरो डिवाइड एड़ वाइड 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 तू इस तो इस तूपर क्या फार्मेसन हुआ नेगटिव आएड तो फिर लेक्तान यहां इक इंक्रीज होगा इसको बलेंगे सिग्मा स्टार वो ने समय हाई अब एक लेफ्टान एनए और लोगवर एनरजी लेफल के लेक्तान लगवी यह आर्बिटल मालीकुलर आर्बिटल यह यह बॉंडिंग मालीकुलर आर्बिटल क्यों विए अटमिक आर्बिटल के कंपेरिजन में लोगर एनरजी लेवल में जंप हुआ जैसे आमने पहले आपको डेफिनेशन सब्सक्राइब और यह नगया रेनरजी लेवल एस कंपेर टू एटमिक आर्बिटल तो यह एंटी समझाने का मतलब यह है के एच्टू प्लस आयन और एच्टू माइनस आयन का बॉंड आडर क्या है सेम दोनों के नेचर भी कैसे हैं सेम यह भी पैरा मेगनेटिक क्योंकि लास्ट में लेक्टान अन पेर्ड है और यहां जब सिंगल लेक्टान होगा तो नेचर में यह भी पैरा मेगनेटिक जोनों का नेचर से में लेकिन इस्टेबल कोन है यह क्योंकि इसके इलक्टान लोगर एनरजी लेबल में है क्योंकि इसके पास सिंगल इलक्टान है और लोगर एनरजी लेबल में होगा वो मालीक्यूल स्टेबलिटी हायर रखेगा यहां इलक्तान क्या ह वा एनर्जी लेवल में जिसका बोन अडर हायर वह इस्टेवल और अगर सेम है तो इस्टेवल वह गाजिसके लेक्टान लोगर इनर्जी लेवल यहां पर आपको तीनों के बारे में समझाया अब मान लेजिए हीलियम का केस लेते हैं इलियम का जब आपके सॉल करेंगे तो बोन अगर का पार्मला दो यह है इलियम में इलेक्टान यहां कितने होंगे टू इधर भी कहांगे टू और यहां पर रजाएगे टू यह लिएम का डाइग्रम बना अब हीलियम का जो माली क्यूल है ड़ नाट एक्जिस क्योंकि उसमे और यहां पर क्या होगा वह इलेक्टान को माइनस करेंगे तो इसके एटम के टोटल कमाइब और इलेक्टान तो यहां पर क्या होगा ओपर को माइनस करें तो हीलियम किसमा माइनस होगा यह किसके जैसा हो गया है हुआ है एक्टू माइनस की जारी है है कि इलियाम टू प्लस एक लक्तान के यह तीन मचे यहां भी हटो मैनस में नितीन होते हैं इसका मतलब इसका दून आडज्बी 0.5 और इसका भी 0.5 आगउ लिख में जिसका इंप्रेशन वोगा एग्जेस्ट वोगा दो इन दोनों में स्टेबल कोन है जिसका लगतां लोटर दो सेंव कंडिशन ने इनकी इसी तरह है है इलियम का माली क्यों जी यो गॉंड आडर के कारण नहीं करें और इसका रीजन है कि जब एनबी और एनए की वैल्यू से मोगफ माली कुल का पार्मेशार नहीं होगा माली कुल की स्टेबिलिटी ग्रेटर बॉंड डार देल जी रो हो अब हम यहां से लीथियम की बात करें लिटियं का यल्ट्राम poka करेंगेँ कित नहीं को 06 लेजिंद अओछ दिन हमक्राइब बनेस्ट दूंड इसलिदेटर न का रहें तो लीथियों को रहेंगे जी बना इसका राग्राम आगे Alec कि ये माइन हो गाई घंग अ कि लगां टान का लोगे लेवर में और ये विलंसी रहे विलंसी चैहल में एंदी में इलेक्तान दो आमें जी रौ मालीक्यूल और हाइड्रोजन का मालीक्यूल सेम इनका इंट्रेशन है लीथियम का मालीक्यूल की बात करेंगे उसमें अब यहां पर क्या होता कि जैसे जैसे इलेक्टान इंक्रीज होते हैं में मालीक्यूल की पहाणी अब जब स्कूर्ण एक्षाम में कुश्चन आता है को हम से पर और नेचर प्रेशर पूछा जाता है तो यह सारी कानी हम याद करने के प्लेस पर हम यह याद रखें की बौन आडर और नेचर की शॉर्ट ट्रिक इसमें बहुत थेमास है और याद रखने का तरीका सिंपल क्या है उसको समझ यहां पर हम हाइड्रोजन हीलियम लीथियम बेरिलियम की हमने स्टेडी कर दो इनके नेचर इनका वोंड आडर सब अलग से सेपरेटली कैलिकुलेट कर दो अब हमारे पास प्राब्लम आती है बेर में टोटाल इलक्तान आठ एक मालीकुल वेरिलियम में कितना होंगे फोर तो दो में कितना होंगे डबल डाइटोमिक मालीकुल की इस्टेडिका है नाइट टेन इलेवन ट्वेल थारटी पॉर्टी फिप्ती सिक्स्टी सेवन्टी एटी इस तरह आप याद रखिए मैंने हैं ूम यह वोगा इन टिकी आप चनवा कितने होते हैं एट फिपौर और टैन होते हैं टोल मालीक दोनों मत दोनों एंटम में मिक्स करड़ें ट्वेल होंगे सब्सक्राइब किसमें होगे एंटू सिक्स्टीन किसमें होगे और यह डायग्राम पनेगा एफ टू इस तरह सम्में लगतान और बीच वाले बाजेटिव नेगेटिव आइन में कंसीडर हो सकते हैं कि तो हम क्या करें कि 8 से लेकर 18 तक का कांटिंग याद रखे शौट ट्रीव है क्या यह वाट ट्रीक जिससे कि आप बोन रादर नेचर को एक सांथ याद रख सकते हैं बिना एक डाइग्राम बनाएं तो एट से 18 तक हमने कांटिंग लेकिंग इनके नीचे यहां 14 के डाउन स साइड मेंने क्या लिका घरी यह थिरी इस का बोन राड कि मतला नायट्रोजन का बोन राडर के याद रखे डार के ट्रेक केलकुलेसंग परना चाहते है कि अब यहां से यह का है तो यह कि यह जा खिरो फाइंट फाइट टू फाइट लेवन फाइड फाइड जीडों यह जीरो पॉइंट फाइव और यह जीड़ों इधर डिक्रीजिंग आडर में जैसे आए उधर भी अब डिक्रीजिंग आडर में चलेंगे तू पाइव तू पाइव जीडो बन पाइव एंपन पाइव यह सिंपल सी ठेक्निक याद रखिए सबके पूंड आडर आपको ते पूंड नेचर की तो नेचर कैसे आज रहें जिसके पास इलेक्टांड डबल है डबल का मतलब पेर वो नेचर में डाइव और पैरिंग का वो ती डबल का वोंगे जब एलेक्टांड कैसे हो इवन नंबर के माली क्यूंड है वो सब डाइमेगनेटिक कि अनेचर क्या होगा तो लेकिन इसमें दो एलेमेंट दो कंपांड तो माली क्यूल को आपको चोड़ना होता इसको शोड़ते देखते हैं अगर अगर अन पैर अले लेक्टांड के पाइव एजब इलेक्टांड कैसे हो कि लेक्टान जब और नंबर होगा इस और नंबर के जितने भी माली क्यूल है वो सब नेचर में क्या होंगे पेरामेंट कैसे होंगे पेरामेंट इस तरह शॉट्टिक आप याद रखिए अगले वीडियो में हम स्टेडी करेंगे डाइपोल मोमेंट की आओके टाइट